तीन दिन पहले ही अपना 93 बर्दे सेलिब्रेट करने वाले दिगज अभीनेता रमेश देव का निधन हो गया है। आपको बता दे कि इन्होंने मराथी फिल्मों से लेकर कई बॉलिवुड फिल्मों में अभीने किया था जिसके बाद मराथी और हिंदी सिनेमा में शोक की लहर है। उन्होंने बॉलिवुड में कई शांदार फिल्मे दी और फिल्म उद्द्योग में अपने अभिने से नाम कमाया। एक्टर रमेज देव मूल रूप से कोलापुर महराश्टर के रहने वाले थे। उन्होंने फिल्म आरती हिंदी सिनेमा में अपने अभिने के करियर की शुरुआत की थी। अपने लंबे फिल्मी करियर में रमेज देव ने कई बड़े बड़े स्टांस के साथ काम किया। और अपने अभिने के बल पर मराथी फिल्मों से लेकर बॉलिवुड तक अपना मुकाम बनाया था। अभिनेता रमेश देव ने अपने लंबे फिल्मी करियर में सोने पर सुहागा आजाद देश की गुलाम खुदरत का कानून इलजाम पत्थर दिल हम नौजवान करम युद मैं आवा रहा हूं आखरी दाओ प्रेम नगर कोरा कागस जैसी कई फिल्मों में शानदार अभिने क इनके निधन की खबर सुनते ही मराच्ची और हिंदी फिल्म इंडस्ट्री शोक में डूब गई है जहां कुछ जानी मानी हस्तियों ने रमेश देव के निधन पर शोक्त व्यक्त किया है एक्टर निलेश सामले ने रमेश देव के साथ एक कुरानी फोटो शेयर की और हमने अभी-अभी 27 जन्वरी को उनकी उपस्तिति का अनुबफ किया उन्होंने कहा सर सेट पर आये और हमें आर्शिवात दिया सब कुछ एक सपने जैसा लगता है उन्होंने हमें अपने जीवन की कहानिया सुना कर मार्ग दर्शन किया उन्होंने हमारे प्रदर्शन के लि फिल्म निर्माता महिश मांजे करने भी उनके निधन पर शोक्त व्यक्त किया है उन्होंने कहा रमेश देव का निधन दुखद और आविश्वस निये हैं इस उम्र में भी वे काफी फिट थे अपनी सेहत का इतना खयाल रखते थे मैं उनसे एक महीने पहले एक कारिकरम के दौरान मिला था जहां वे आये थे और मुझे अब भी याद है कि उन्होंने मुझे अपनी फिल्म में कुछ भूमिका निभाने के लिए कहा था और कल भी हम उनके बारे में बात कर रहे थे कि वे इस उम्र में इतने उर्जवान हैं कि उन्होंने कुछ दिन पहले अपना ज पुलें.